क्या आपका gloo wall भी कुछ इस तरह से दूर जाके लगता है? क्या आपका gloo wall भी इस तरह से लगता नहीं है और इनवैलिड लोकेशन बताता है? और क्या आपका पैक भी ठीक से नहीं हो रहा? तो जी हाँ गाइस, आपने सही वीडियो में क्लिक किया है। आज मैं इस वीडियो में इन सारे सवालों का जवाब दूंगा और इनका सोल्यूशन भी दूंगा, तो पूरी वीडियो में बने रहना। और चलिए इंट्रो के बाद आज का वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं।
SMD.
OB40 तो आया और इसी के साथ आया है बहुत सारे ग्लिचेस, और उन ग्लिचेस का सोल्यूशन क्या है। सबसे पहले बात कर लेते हैं जो हम लोगों का इनवैलिड लोकेशन बताता है और फिर gloo wall दूर जाकर लगता है, ये कैसे होता है। सो गाइस देखो, हर कोई अभी स्पीड में gloo wall लगाना चाहता है, वो भी चाहता है यूट्यूबर्स की तरह बहुत स्पीड में gloo wall लगाए और वो भी बहुत ज़्यादा तेज़ी से गेम प्ले कर पाए। तो हम भी चाहते हैं ये, ठीक है ना। तो इसमें से क्या हो रहा है, वो ग्लिच की वजह से हम लोगों का जो स्पीड है उनमें से कुछ गलतियाँ हो जाती है जिनकी वजह से ये ग्लिचेस हो रहा है, gloo wall दूर जाके लग रहा है या फिर इनवैलिड लोकेशन बता रहा है। तो ये क्यों हो रहा है, कैसे हो रहा है, ये समझो पहले। सो गाइस, हम में से बहुत सारे लोग जानते हुए या फिर बिना जाने भी स्मार्ट थ्रो को ऑन करके रखते हैं। तो इसका काम क्या है, यहाँ पर अगर हम लोग इसको ऑन रखते हैं तो जब भी हम लोग gloo wall बटन पे टैप करेंगे gloo wall अपने आप ही लग जाता है, ठीक है। लेकिन स्मार्ट थ्रो को कैसे पता लगता है कि कहाँ पर gloo wall लगाना है? सो गाइस ऑब्वियसली जहाँ पर हमारा क्रॉस हेयर होगा वहाँ पर ही ये ब्लू कलर का निशान दिखाई देगा और उसी जगह पे gloo wall लगता है। समझ में आ गया ना? हाँ, वही पर प्रॉब्लम है। क्या प्रॉब्लम है, मैं एग्जाम्पल से आप लोगों को समझा देता हूँ। यहाँ पर देखो, मैं यहाँ पर जब भी ड्रैग करूंगा, ड्रैग करने के बाद मैं gloo wall लगाऊंगा, gloo wall बटन पर टैप किया और ये जो ऑब्स्टिकल सामने आप लोगों को दिख रहा है उसी पर ये ब्लू कलर का निशान पड़ा, ठीक है। तो वहीं पर स्मार्ट थ्रो की वजह से gloo wall बटन में टैप करने की वजह से वहां पर gloo wall लग गया, इसलिए वो दूर जाके लगा। लेकिन यहाँ पर अगर मैं ड्रैग करूंगा और ये ऑब्स्टिकल जो आप लोगों को दिख रहा है जहाँ पर ये लोकेट हुआ है, ये अगर ऑब्स्टिकल ही नहीं रहेगा तो क्या होगा, यहाँ पर कोई gloo wall लगाने के लिए जो सिंबल हम लोगों को दिखाई दे रहा था वो नहीं रहेगा, इसलिए हम लोगों को इनवैलिड लोकेशन दिखाई देगा। सो गाइस एक और एग्जांपल बता देता हूँ। यहाँ पर मैंने ड्रैग किया, यहाँ पर gloo wall पे टैप किया और लोकेशन वहां पर है, तो मेरा gloo wall भी वहां पर जाके लग जाएगा क्योंकि वहां पर ऑब्स्टिकल था। लेकिन यहाँ पर देखो ऑब्स्टिकल भी है, मेरा gloo wall पे टच भी हो रहा है, लेकिन इनवैलिड क्यों बता रहा है यहाँ पर? सो गाइस ये 90% ग्लिच की वजह से होता है और ये ग्लिच कैसे ठीक करना है वो मैं आगे चल के बता दूंगा, कौन सी टेक्निक से ये ग्लिच बंद कर सकते हो आप। और 10% आपकी गलती भी हो सकता है, जो मैंने पहले भी आप लोगों को समझा दिया। मैंने क्या बताया था, जहां पर आप ड्रैग करके gloo wall पे टैप करोगे, जहां पर आपका क्रॉस हेयर होगा वहाँ पर अगर कोई भी ऑब्स्टिकल नहीं रहेगा तो आप लोगों को इनवैलिड लोकेशन बताएगा। और अब चलते हैं 90% जो ग्लिच आप लोगों को देखने को मिल रहा है, ग्लोअल दूर जाके पड़ रहा है या फिर इनवैलिड लोकेशन बता रहा है या फिर बंदे के ऊपर लग रहा है, इन सारे प्रॉब्लम का 90% सोल्यूशन आपके ड्रैग टेक्निक यानी ग्लोअल लगाने की टेक्निक पे छुपा हुआ है। और जो बाकी के 10% है ये सिर्फ गरेना ही ठीक कर सकता है। और खुशखबरी ये है गरेना इसको जल्द ही ठीक करने वाला है और कुछ ही दिनों में आप लोगों को एक अपडेट मिल जाएगा छोटा मोटा। आप लोग गेम में घुसने से पहले इसको डाउनलोड कर लेना है और उसके बाद ये आपका ठीक हो जाएगा। तो अभी बढ़ते हैं कौन सी टेक्निक से आपको ठीक से लगाना है। इसके लिए आपका smart throw and left fire button always भी होना चाहिए, ऑन होना चाहिए, ठीक है। जब भी आप फायर करो यानी ड्रैग करो तब आपको पूरा रोटेट करके लाना है और आपको ग्लोअल में भी टैप करना होगा, लेफ्ट फायर में भी टैप करना होगा, इन दोनों को टैप करना होगा, याद रखना, ठीक है। और आपका सवाल होगा कौन सी डायरेक्शन से रोटेट करे, तो ये आपके ऊपर डिपेंड है। आप चाहे तो लेफ्ट से भी कर सकते हो या फिर राइट से भी रोटेट कर सकते हो अपने फायर बटन को, लेकिन याद रखना पूरा रोटेट करके लाना है जैसे मैं अभी दिखा रहा हूँ, ठीक है। और याद रखना पूरा रोटेशन होने के बाद आप लोगों को ग्लोअल में भी टैप करना है और फायर बटन यानी लेफ्ट फायर बटन में भी टैप करना होगा। दोनों में अगर क्लिक नहीं करोगे तो आपका हो सकता है फिर से ग्लिच दिखाई दे, तो दोनों में क्लिक करना मत भूलना। और smart throw button and left fire button को ऑलवेज भी ऑन करके रखना, ठीक है। सो गाइस gloo wall का और भी सारे ग्लिचेस है, जैसे कि आपका पैक नहीं होता या फिर बंदा अंदर आ जाता है पैक के अंदर या फिर आप बाहर चले जाते हो, ऐसे बहुत सारे ग्लिचेस है जो मैं नेक्स्ट वीडियो में कवर करने वाला हूँ। अगर नेक्स्ट वीडियो मिस नहीं करना चाहते हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके रखो, कल या परसों नेक्स्ट वीडियो आ जाएगा। तो मैं मिलता हूँ उस वीडियो में, तब तक के लिए bye and take care, stay home, stay safe, good bye.